हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग प्रश्नावली ट्वेल्व सी पे हैं और क्वेश्चन नंबर है फाइव। कह रहा है निम्न आकृति में ओ ए सी बी केंद्र ओ और त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर वाले एक वृत्त का चतुर्थांश। देख लीजिए ओ ए सी बी यह आपका क्या है, इसकी त्रिज्या दी हुई है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और केंद्र कह रहा है ओ वाले एक वृत्त के चतुर्थांश है। ये ये क्या है आपका एक वृत्त का चतुर्थांश दिख रहा है। अच्छा, यदि OD बराबर में दो सेंटीमीटर, यह OD दिया है आपके पास दो सेंटीमीटर, तो निम्नलिखित के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पहले में क्या करा है, चतुर्थांश O A C B, O A C B का क्षेत्रफल निकालना है पहले। तो हमारे पास जब त्रिज्या दी हुई है तो हम लोग चतुर्थांश का क्षेत्रफल नहीं निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो चलिए देख रहे हैं हमारे पास त्रिज्या क्या दिया हुआ है, यहाँ पर त्रिज्या दिया हुआ है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो आप चाहो तो इसे यहाँ पे लिख सकते हो पैंतीस बटा में दस पॉइंट हटा देंगे सेंटीमीटर, यानी कि कितना हो जाएगा आपका ये पाँच दूना दस और पाँच सत्ते पैंतीस, तो त्रिज्या आ जाएगा आपका सात बटा दो सेंटीमीटर। चलिए देखते हैं हमें क्या निकालना है फर्स्ट में, चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल, चतुर्थांश चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल। तो क्या होता है फॉर्मूला, चतुर्थांश का क्षेत्रफल हम लोग जानते हैं एक बटा चार पाई आर स्क्वायर, ये ना होता है जी। त्रिज्या त्रिज्या यहाँ पर दी हुई है तो हम लोग इसमें रख के नहीं निकाल सकते हैं बिल्कुल। तो यहाँ से हो जाएगा आपका एक बटा में चार, पाई के जगह बाईस बटा सात लिख देते हैं और आर का मान यहाँ पर देखो कितना दिया है सात बटा दो गुना में सात बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एक सात से सात गया, चार से इसको काटते हैं, यहाँ पर दो दो को दो दो बार में चार कट जाएगा और आपका ग्यारह बार में ये कट जाएगा, दो से मैंने काट दिया तो ऊपर आ जाएगा आपका सतहत्तर और नीचे आ जाएगा आपका आठ, तो सतहत्तर बटा आठ सेंटीमीटर स्क्वायर ये चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल हो जाएगा। आप कह रहा है छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो सिंपली हम लोग इस चतुर्थांश के क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देंगे तो हो जाएगा। चलिए तो लिखेंगे दूसरे के लिए छायांकित छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर में क्या हो जाएगा जी, तो यहाँ पे हो जाएगा चतुर्थांश चतुर्थांश ओ ए सी बी का क्षेत्रफल में से घटा देंगे किसको, इस त्रिभुज के क्षेत्रफल को, त्रिभुज ओ ए डी का क्षेत्रफल।
ठीक है, इसका क्षेत्रफल घटा देंगे, त्रिभुज ओ ए डी का क्षेत्रफल घटा देंगे। तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल हम लोग पहले ही निकाल चुके हैं, सतहत्तर बटा में आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। माइनस त्रिभुज ओ ए डी का क्षेत्रफल तो एक बटा दो, ये समकोण होता है आपको पता है, यहाँ पे आधार आपका हो जाएगा ओ ए और ऊंचाई हो जाएगा आपका ओ डी। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका सतहत्तर बटा में आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। अच्छा, ओ ए आपकी त्रिज्या यहाँ पर दी हुई है, माइनस में यहाँ देंगे, ठीक है, तो माइनस एक बटा दो, ओ ए आपका है तीन दशमलव पाँच, यहाँ पे यहाँ पे सात बटा दो भी लिख सकते हैं, चलिए तीन दशमलव पाँच ही लिखते हैं, और गुना में आपका कितना है दो सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, ये दो से दो काट देते हैं, तीन दशमलव पाँच बचा, तो सतहत्तर बटा आठ सेंटीमीटर स्क्वायर और माइनस से मैं सात बटा दो कर दूंगा, पॉइंट हटाएंगे पैंतीस बटा दस होगा, काटने पे यही आ जाएगा। चलिए अब इन दोनों का एलसीएम लेके यहाँ पर सॉल्व कर देते हैं, बटा में आंसर दिया इसलिए मैंने ऐसा किया, आठ हो जाएगा, यहाँ सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर और माइनस इसमें से भाग करेंगे आएगा आपका चार, चार सत्ते अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ घटा देंगे तो उनचास बटा में आठ सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ पे छायांकित भाग का क्षेत्रफल हो गया। समझ गए। क्वेश्चन नंबर छः देखिए, कह रहा है ए बी और सी डी केंद्र ओ वाले, केंद्र ओ तथा त्रिज्याओं इक्कीस सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर वाले दो संकेंद्रीय वृत्तों के क्रमशः दो चाप है। देख लीजिए ए बी और सी डी ये दो चाप है दो संकेंद्रीय वृत्तों के, ठीक है, और इनकी त्रिज्या यहाँ पे दी है। ए बी चाप वाला जो वृत्त है उसकी त्रिज्या यहाँ पे इक्कीस सेंटीमीटर और सी डी चाप वाला जो वृत्त होगा उसकी त्रिज्या यहाँ पे सात सेंटीमीटर दी गई है। यदि angle A O B, A O B तीस डिग्री है तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो हम लोग यहाँ देख रहे हैं ये त्रिज्याखंड ही है, तो इस ए ओ बी त्रिज्याखंड में से हम लोग इस सी ओ डी त्रिज्याखंड को घटा देंगे तो काम हमारा हो जाएगा, छायांकित भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं त्रिज्याएं इनकी दी हुई है, ठीक है, संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं यहाँ पर दी हुई है, संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं, ठीक है, हम लोग एक को मान लेते हैं कैपिटल आर जो कि है इक्कीस सेंटीमीटर और एक को स्मॉल आर जो कि है आपके पास सात सेंटीमीटर। तो हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे छायांकित, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, भाग का क्षेत्रफल। तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम घटा देंगे त्रिज्याखंड, त्रिज्याखंड ए ओ बी का क्षेत्रफल और माइनस में त्रिज्याखंड, त्रिज्याखंड सी ओ डी का क्षेत्रफल।
समझ गए ना। तो और यहाँ कोण क्या लेंगे, तो कोण ये जो 30 डिग्री है, है ना, एंगल ए ओ बी दिया है ना आपके पास 30 डिग्री, तो हम लोग इसी एंगल को वो हम लोग थीटा मान लेते हैं, ठीक है, इस कोण को हम लोग थीटा मान लेते हैं। अब देखिए त्रिज्याखंड ए ओ बी का क्षेत्रफल, तो थीटा बट्टा में 360 पाई और बड़ा आर का स्क्वायर, और इसके लिए थीटा बट्टा में 360 पाई छोटा आर का स्क्वायर। तो यहाँ हम लोग कॉमन कर सकते हैं थीटा बट्टा में 360 पाई और ब्रैकेट में बड़ा आर का स्क्वायर माइनस छोटा आर का स्क्वायर। चलिए अब यहाँ पे सभी मानों को यहाँ रखते हैं और देखते हैं क्या आता है। चलिए देखते हैं थीटा का मान तो 30 और बटा में 360, पाई के जगह आप बाईस बट्टा सात रख दोगे और बड़ा आर का स्क्वायर यानी 21 का स्क्वायर और छोटा आर का स्क्वायर मतलब 7 का स्क्वायर, और यहाँ पर हो जाएगा आपके सेंटीमीटर का स्क्वायर क्योंकि क्षेत्रफल है। चलिए तो यहाँ पे इसे काट सकते हैं ना जी 12 बार में, ठीक है, यहाँ 6 और यहाँ 11, तो 11 और बट्टा में छः सात बयालीस हो जाएगा। यहाँ स्क्वायर में तो एक बार जोड़ देते हैं और एक बार घटा देते हैं, इक्कीस प्लस सात और गुना में इक्कीस माइनस का सात। चलिए अब ऐसा कर सकते हैं ना, A square minus B square का फॉर्मूला लगा दिए, तो ग्यारह बट्टा में बयालीस गुना यहाँ जोड़ दोगे तो आपका अट्ठाईस हो जाएगा और यहाँ घटा दोगे तो चौदह हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद चौदह से इसको काट सकते हैं तीन बार में, चौदह तीन बयालीस, अब यहाँ गुना कर देते हैं तो ग्यारह में आप अट्ठाईस से गुना करोगे तो आप तीन सौ आठ पाओगे और बटा में तीन सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए आगे बढ़ा जाए, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवन नंबर, एक वृत्ताकार मेजपोश जिसकी त्रिज्या बत्तीस सेंटीमीटर है में बीच में एक समबाहु त्रिभुज ए बी सी छोड़ते हुए इस डिजाइन इस डिजाइन बना एक डिजाइन बना हुआ है, जैसे निम्न आकृति में दिखाया गया है। देख लीजिए इस आकृति को देखना आप, ये देखो ये टेढ़ा बना दिया आपके बुक में, इसलिए मैंने अपने से एक खुद फिगर बना लिया है सेम, ठीक है। देख रहे हैं इसकी त्रिज्या कितनी दी हुई है इस वृत्त की, त्रिज्या बत्तीस सेंटीमीटर दी हुई है और इसके अंदर यह एक आपका समबाहु त्रिभुज छोड़कर ये डिजाइन जो बन रहा है इसका क्षेत्रफल निकालना है। आगे कह रहा है कि इस डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जो डिजाइन बन रहा है इस त्रिभुज को छोड़कर समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल को घटा लेना होगा इस वृत्त के क्षेत्रफल में से, ठीक है। या दूसरा एक और तरीका है, मैं क्या करता हूँ यहाँ वृत्त का केंद्र ले लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैं अंदर यहाँ पे इस तरह से एंगल बी ओ सी यहाँ बनाता हूँ, उसी तरह से यहाँ भी angle A O B, angle A O C, ऐसे तीन कोणों, तीन बराबर कोणों में ये बढ़ जाएगा। तो यह कोण कितना होगा, 120 डिग्री होगा, 120 डिग्री होगा ना, ये भी आपका 120 डिग्री होगा, ये भी आपका 120 डिग्री होगा, तभी ना तीनों मिला के 360 हो जाएगा, बराबर बराबर होंगे। समझ गए ना बात को। ऐसे भी देख रहे हैं कि ये समबाहु त्रिभुज है तो यहाँ पर इनके भुजाओं के द्वारा केंद्र पर बने हुए कोण जो होंगे वो तीनों समान समान ही होंगे, तो 120, 120, 120 डिग्री के ही होंगे। समझ गए ना बात को। अच्छा, हमारे पास त्रिज्या कितनी दी हुई है, तो 32 सेंटीमीटर दी हुई है, ये आपका 32 सेंटीमीटर है। तो हमें क्या करना होगा, यहाँ जो मैं देख रहा हूँ प्रत्येक डिजाइन को देखूंगा, यहाँ पे तीन डिजाइन हमें मिल रहे हैं और ये प्रत्येक डिजाइन की मैं बात करूँ तो ये कैसा दिख रहा है, वृत्तखंड दिख रहा है। तो मैं तीन गुना वृत्तखंड के इन वृत्तखंड के क्षेत्रफल से गुणा कर दूंगा तीन से, तो हमारा काम हो जाएगा। हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर त्रिज्या कितनी है, तो त्रिज्या आपके पास दी हुई है 32 सेंटीमीटर और कोण थीटा की मैं बात करूंगा, केंद्र पर बना हुआ कोण थीटा, तो वह मैं लूंगा 120 डिग्री। तो मैं यहाँ लिखूंगा डिजाइन का क्षेत्रफल बराबर में क्या हो जाएगा, तीन गुना वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तीन गो वृत्तखंड बन रहे हैं, इनके क्षेत्रफल से गुना कर लूंगा तो हो जाएगा। तो तीन गुना में वृत्तखंड का क्षेत्रफल आर स्क्वायर ब्रैकेट में पाई थीटा बटा तीन सौ साठ degree minus sine theta by two into cos theta by two, यही ना हो जाएगा फॉर्मूला। चलिए देखते हैं, थ्री आर स्क्वायर, आर का वैल्यू है बत्तीस, तो बत्तीस गुना बत्तीस ब्रैकेट के अंदर देखिए पाई के जगह पे बाईस और बटा में सात, ठीक है, और नीचे आपका तीन सौ साठ है और थीटा के जगह पे यहाँ पे एक सौ बीस डिग्री माइनस साइन एक सौ बीस डिग्री बटा में दो कॉस एक सौ बीस डिग्री बटा में दो। चलिए यहाँ ये कट जाएगा साठ डिग्री हो जाएगा, यहाँ भी कट जाएगा आपका साठ डिग्री हो जाएगा, ठीक है। अब आगे सॉल्व करते हैं, तो यहाँ गुना करो, बत्तीस में बत्तीस से गुना करोगे आप तो आ जाएगा एक हज़ार चौबीस और गुना कर दोगे फिर तीन से तो आ जाएगा आपका तीन हज़ार बहत्तर और ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे चलिए हम लोग बारह तिया छत्तीस, तीन, तीन बार में कट जाएगा, तो यहाँ पे बाईस और बटा में सात तिया इक्कीस नहीं लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। माइनस साइन साठ का वैल्यू, तो साइन साठ का रूट थ्री बाई टू और कॉस साठ का वैल्यू जो होता है वह वन बाई टू होता है। सेंटीमीटर स्क्वायर लगा देते हैं, क्षेत्रफल है इसलिए। चलिए आगे देखते हैं, तीन हजार बहत्तर ब्रैकेट में बाईस बटा में इक्कीस माइनस रूट तीन बटा में चार सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए अब ध्यान से देखिए, एक एक करके हम लोग इसमें गुना करते तो इसमें गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, इससे गुना करेंगे तो ये कट जाएगा, इक्कीस से इसको काटेंगे तो इक्कीस को काटेंगे सात के पहाड़े से, तीन के पहाड़े से सात बार में, और इसको काटेंगे तीन के पहाड़े से तो आपका एक हज़ार चौबीस आएगा, ठीक है, और फिर बाईस से गुना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ से? आ जाएगा आपका बाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस और बटा में सात। आप गुना करके देख लोगे, इसमें इसे काट दोगे और गुना करोगे तो यही आ जाएगा। माइनस, अब यहाँ पे हम लोग इसमें इससे गुना करेंगे तो देखो क्या होगा, तो इसमें जब इससे गुना करेंगे तो चार से इसको काट सकते हैं, तीन हज़ार बहत्तर को हम लोग चार से काट सकते हैं, कितना बार में कटेगा, सात सौ अड़सठ बार में, ठीक है, इससे गुना करोगे तो सात सौ अड़सठ रूट तीन हो जाएगा। तो ये आपका सेंटीमीटर स्क्वायर, यही आपका क्षेत्रफल हो जाएगा डिजाइन का, समझ गए। या हम लोग दूसरा तरीका अपना सकते थे, वृत्त के क्षेत्रफल में से हम लोग हटा देते इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो पहले इसकी हमें भुजा निकालनी होती तब जाके बनता, समझे ना बात को। ये भी आपका सही है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं आठ, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर आठ में, कह रहा है कि एक वर्गाकार लोहे के चद्दर की भुजा सात सात मीटर है, जैसे फिगर में देख रहे हैं ना, इसमें से बड़े से बड़ा वृत्ताकार टुकड़ा काट लिया गया है। अच्छा, बड़े से बड़ा वृत्ताकार टुकड़ा जब काटा जाएगा तो उसका व्यास जो होगा इस इनके भुजाओं के बराबर ही होगा, यानी कि सात मीटर हो जाएगा इसका व्यास। तो त्रिज्या आपकी तीन दशमलव पाँच हो जाएगी, तीन दशमलव पाँच मीटर। आगे समझिए, इस टुकड़े का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अच्छा, इस टुकड़े का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और यह भी बताइए कि लोहे का कितना क्षेत्रफल शेष रह गया, यानी कि इस वृत्त का हमें क्षेत्रफल भी निकालना होगा और फिर से हमें यहाँ पर ये भी निकालना होगा ये जो शेष कितना बच गया है, छायांकित भाग जो बच रहा है, लोहे का शेष बचा हुआ भाग भी निकालना है। चलिए, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कि यहाँ पे लिखेंगे कि वर्गाकार लोहे की चद्दर चद्दर की भुजा कितनी दी हुई है, सात मीटर है। अच्छा, वर्गाकार वर्गाकार लोहे के चद्दर में से बड़ा से बड़ा से बड़ा वृत्ताकार टुकड़ा टुकड़ा काटने पर वृत्त का व्यास, वृत्त का व्यास किसके बराबर हो जाएगा? तो यहाँ पर लिख सकते हैं वर्ग की भुजा के बराबर समान होगी, वर्ग के भुजा की बराबर होगी, भुजा के बराबर होगी। समझ गए ना, वर्ग के भुजा के बराबर होगी। चलिए, इसका मतलब कि हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं वृत्त की त्रिज्या क्या हो जाएगी, तो उसके व्यास की आधी, तो सात का आधा, यानी कि तीन दशमलव पाँच मीटर। चलिए, तो हमें क्या कह रहा है, पहले इस टुकड़े का क्षेत्रफल यानी कि वृत्ताकार टुकड़े का क्षेत्रफल निकालना है, वृत्ताकार टुकड़े का क्षेत्रफल, टुकड़े का क्षेत्रफल, तो वही पाई आर स्क्वायर लगा देंगे तो हो जाएगा काम। पाई की जगह बाईस बट्टा सात और आर की जगह सात बट्टा दो, चाहे थ्री पॉइंट फाइव भी लिख सकते हो, सात बट्टा दो ही रख देते हैं मीटर स्क्वायर। सात से साठ का दो से इसको काट देंगे ग्यारह बार में, तो यहाँ से क्या आ जाएगा सतहत्तर बटा में दो मीटर स्क्वायर। तो सतहत्तर बटा दो की मैं बात करूंगा तो मैं भाग कर दूंगा तो आ जाएगा यहाँ से अड़तीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर, समझे ना। अब क्या निकालना है, अब यहाँ पे निकालना है कि जो लोहे का बचा हुआ भाग है उसका क्षेत्रफल। तो हम लोग लिखेंगे लोहे के, लोहे के शेष भाग का क्षेत्रफल। तो हम लोग वर्ग के क्षेत्रफल में से वृत्त का क्षेत्रफल घटा लेंगे, वर्ग के क्षेत्रफल में से वृत्त का क्षेत्रफल घटा लेंगे, जो वृत्ताकार टुकड़ा है उसका क्षेत्रफल घटा लेंगे। तो इसका भुजा का स्क्वायर होता है, और ये तो अभी हम लोग निकाले हैं अड़तीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर। तो भुजा यानी भुजा कितना है, सात मीटर है, तो आप हो जाएगा सात का स्क्वायर और माइनस में अड़तीस दशमलव पाँच का स्क्वायर, अड़तीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर हो जाएगा। चलिए अब यहाँ देखिए सात का स्क्वायर उनचास और माइनस का अड़तीस दशमलव में पाँच मीटर स्क्वायर। तो यहाँ घटा देते हैं, तो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ घटाओगे तो आपका नाइनटीन पॉइंट फाइव आ जाएगा मीटर स्क्वायर। ये आपका लोहे के जो शेष भाग बचा हुआ है उसका क्षेत्रफल हो गया, समझ गए। सॉरी गलत घटा दिया, दस आएगा, दस दशमलव पाँच आएगा ना, दस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए क्या कह रहा है कि एक आयत तथा ऊपर की ओर उसकी चौड़ाई वाली, उसकी चौड़ाई वाली भुजा पर बने हुए अर्धवृत्त की आकार में हमारे स्कूल का मुख्य दरवाजा है। देख लीजिए यहाँ पे दरवाजा कैसा बना हुआ है, तो ये आयत है और आयत की जो चौड़ाई है, इस चौड़ाई, इस चौड़ाई पर ही है ना, इस चौड़ाई को ही व्यास मानकर यहाँ पे एक अर्धवृत्ताकार टुकड़ा है। तो ये इस प्रकार का दरवाजा है जिसमें एक आयत है और एक अर्धवृत्त है। चलिए आगे क्वेश्चन देखिए। दरवाजे की दरवाजे की चौड़ाई चार डेसीमीटर है। दरवाजे की चौड़ाई जो है चार डेसीमीटर है, चार डेसीमीटर है। और सबसे अधिक ऊंचा ऊंचाई की बात करें तो वह दस डेसीमीटर है। तो दस डेसीमीटर यानी सबसे अधिक ऊंचाई यहाँ से यहाँ तक होगी, पूरा दस डेसीमीटर है, समझे ना, पूरा आपका दस डेसीमीटर है। चलिए दरवाजे का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो हम लोग डेसीमीटर में, डेसीमीटर स्क्वायर में ही हम लोग निकालेंगे। चलिए देखिए, तो मैं अगर मैं बात करूं जो आयताकार भाग है उसकी चौड़ाई की, तो इसको हम लोग निकालेंगे पहले। तो समझिए कैसे निकालेंगे। हम लोग यहाँ पे दिख रहे हैं कि अर्धवृत्ताकार अर्धवृत्ताकार आकार के टुकड़े, अर्धवृत्ताकार आकार के टुकड़े का व्यास यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार डेसीमीटर होगा। तो यहाँ पे अर्धवृत्ताकार अर्धवृत्त की त्रिज्या क्या हो जाएगी, अर्धवृत्ताकार टुकड़े की त्रिज्या या अर्धवृत्ताकार भाग की त्रिज्या, भाग ही लिखना टुकड़े के जगह पर, ठीक है। तो क्या हो जाएगी, इसका आधा कर देंगे। व्यास आपका चार डेसीमीटर यहाँ से यहाँ है टोटल, तो त्रिज्या इसकी क्या हो जाएगी, यहाँ पर इसकी आधी कर देंगे तो कट के यहाँ दो आ जाएगा, दो डेसीमीटर। तो त्रिज्या यहाँ से यहाँ दो डेसीमीटर हुई, तो यहाँ से यहाँ भी तो यही होगी ना, दो डेसीमीटर। तो अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि आयत आयताकार आयताकार भाग की लंबाई जो है वह लंबाई एल को हम लोग क्या लिख देंगे, तो टोटल दस डेसीमीटर में से हम लोग क्या करेंगे, ये वाला घटा देंगे, दो डेसीमीटर घटा देंगे, यानी कि आठ डेसीमीटर हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, आयताकार आयताकार भाग की, आयताकार भाग की चौड़ाई यानी कि बी की बात करूंगा तो चौड़ाई आपका क्या हो जाएगा, तो चौड़ाई आपका यही चार डेसीमीटर हो जाएगा। चलिए तो हम लोग लिखेंगे दरवाजे का क्षेत्रफल बराबर में क्या करेंगे, आयताकार भाग का क्षेत्रफल, भाग का क्षेत्रफल और प्लस में अर्धवृत्ताकार भाग का क्षेत्रफल, अर्धवृत्ताकार भाग का क्षेत्रफल, ठीक है, दोनों को जोड़ लेंगे। तो आयताकार भाग का क्षेत्रफल तो वही आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुने चौड़ाई और अर्धवृत्त का एक बटा दो पाई आर स्क्वायर। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या हो जाएगा, लंबाई और चौड़ाई हम लोग अभी ऊपर लिखे हैं, आठ गुना में चार डेसीमीटर स्क्वायर हो जाएगा और प्लस एक बटा दो पाई के जगह बाईस बटा सात और आर जो है त्रिज्या हम लोग दो लिए है ना, दो गुना दो डेसीमीटर का स्क्वायर। इस दो से एक इस दो को काट देते हैं तो आठ चौका यहाँ पे बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस डेसीमीटर स्क्वायर और प्लस में बाईस दूना चौवालीस में चौवालीस में सात से भाग कर देंगे, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे बत्तीस डेसीमीटर स्क्वायर, ठीक है, और प्लस में चौवालीस में सात से भाग करेंगे तो आ जाएगा छः दशमलव दो आठ पाँच सात एक डेसीमीटर स्क्वायर। तो पॉइंट के बाद दो ही अंक लेना चाहिए, बत्तीस डेसीमीटर स्क्वायर और प्लस में छः दशमलव दो, यहाँ नौ कर देते हैं, इसको आठ को नौ करके बाकी अंक हटा देते हैं। अब इन दोनों को यहाँ पर जोड़ देते हैं, ठीक है। तो जोड़िएगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अड़तीस दशमलव दो नौ हो जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका अड़तीस दशमलव में दो नौ डेसीमीटर स्क्वायर, समझ गए। तो ये आपके दरवाजे का क्षेत्रफल निकल के आ गया, समझ गए। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, कह रहे हैं गुलाब के पौधे की एक क्यारी दिए हुए चित्र के समान है। इस तरह का क्यारी बना हुआ है गुलाब के पौधे के लिए, ठीक है, इस चित्र के जैसा। चित्र कैसा है, तो चित्र में एक वर्ग की प्रत्येक भुजा पर एक अर्धवृत्त बना हुआ है। यहाँ देखिए ये बीच में वर्ग है, इसका नाम मैं यहाँ ए बी सी डी देख देता हूँ, ये आपका वर्ग है और वर्ग की प्रत्येक भुजा पर यहाँ अर्धवृत्त बनाया गया है। वर्ग की भुजा जो है इक्कीस मीटर है, इक्कीस मीटर है, तो व्यास इस अर्धवृत्त का इक्कीस मीटर हो जाएगा, समझे ना, इक्कीस मीटर इसका व्यास भी हो जाएगा, इक्कीस मीटर सॉरी, समझ गए। इस प्रत्येक अर्धवृत्त का व्यास इक्कीस मीटर हो जाएगा, यानी त्रिज्या इक्कीस बटा दो हो जाएगी। यदि प्रत्येक गुलाब के पौधे के लिए छः मीटर स्क्वायर या छः वर्ग मीटर स्थान की आवश्यकता हो तो पौधों की संख्या बताइए। तो हम लोग टोटल क्षेत्रफल निकाल के इसे छः से छः मीटर स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा। तो पहले हमें कुल क्षेत्रफल निकालना होगा। तो मैं यहाँ देख रहा हूँ कि वर्ग की भुजा वर्ग की भुजा जो दी है, प्रत्येक भुजा, वर्ग की प्रत्येक भुजा जो है वह कितनी है, इक्कीस मीटर है, ठीक है। अच्छा, अर्धवृत्त का प्रत्येक अर्धवृत्त कर देते हैं, प्रत्येक अर्धवृत्त, अर्धवृत्त की त्रिज्या क्या हो जाएगी, तो व्यास का आधा इक्कीस बटा दो मीटर। तो हम लोग लिखेंगे कि ये जो कुल क्यारी है इसका क्षेत्रफल क्या होगा, है ना। हम लोग लिखेंगे क्यारी का कुल क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो हम लोग लिखेंगे वर्ग का क्षेत्रफल प्लस में चार गुना अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, चार गुना अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। तो वर्ग का क्षेत्रफल वही भुजा का स्क्वायर और प्लस चार गुना अर्धवृत्त का क्षेत्रफल एक बट्टा दो पाई आर स्क्वायर। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं। तो इससे हम लोग काट सकते हैं। चलिए भुजा या भुजा कितना है, इक्कीस है, तो इक्कीस मीटर का स्क्वायर यहाँ हो जाएगा और प्लस दो गुना पाई के जगह पे बाईस बट्टा सात और आर का मान है इक्कीस बट्टा दो और गुना में इक्कीस बट्टा दो मीटर स्क्वायर। चलिए अब इससे काटते हैं, दो से यहाँ पे ये दो कट जाएगा, सात तिया इक्कीस तीन बार में, और इस दो से इसको काट देंगे ग्यारह बार में, तो यहाँ चार सौ इकतालीस हो जाएगा इक्कीस का स्क्वायर। और यहाँ देखिए ग्यारह तिया तैंतीस और तैंतीस में हम लोग गुना कर देंगे किससे, तो तैंतीस में गुना कर देंगे इक्कीस से, तो आ जाएगा छः सौ तिरानवे मीटर स्क्वायर। अब इन दोनों को जोड़ देंगे तो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, जोड़ोगे तो ग्यारह सौ चौंतीस मीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो हमें क्या निकालना है, तो हमने निकालना है कि पौधों की संख्या क्या होगी, गुलाब के पौधों की संख्या क्या होगी, गुलाब के पौधों की संख्या बतानी है। तो देखो एक को कितना चाहिए, छः मीटर स्क्वायर स्थान चाहिए और टोटल इतना मीटर स्क्वायर स्थान है, तो ग्यारह सौ चौंतीस में हम लोग भाग कर देंगे कितना से, तो एक के लिए जितना स्थान चाहिए छः मीटर स्क्वायर से, मीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर कट गया, और छः से इसमें भाग करेंगे तो ये एक सौ नवासी बार में कट जाएगा, यानी कि एक सौ नवासी पौधे लग जाएंगे इस क्यारी में, एक सौ नवासी पौधे लगेंगे, एक सौ नवासी पौधों को हम लोग वहाँ लगा सकते हैं। समझ गए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना रहने देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आए क्वेश्चन को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir.
रविकांत सर, और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in, Ravikant sir dot in, और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस Chapra को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।